Welcome to horticulture plant nursery. Horticulture plant nursery में सभी किसान भाइयों का स्वागत। आज के डेट में इस वीडियो में बात करेंगे प्लम फ्रूट के बारे में। प्लम फ्रूट यानी जो हम हिंदी में कहते हैं आलू बुखारा। इसका फार्मिंग के बारे में बात करेंगे, इसका फार्मिंग का प्रोसेस हम जानेंगे, इसका फार्मिंग कहाँ कहाँ होता है। ये एक्चुअल में जैसे कि हमारे अंदर कहावत है, जो आलू बुखारा है ऊपरी हिस्सा में जहाँ पे ठंड इलाका है वहाँ पे ज़्यादा है, और साथ ही साथ जो है जो गर्मी वाला एक इलाका है वहाँ पे होता कि नहीं, इस विषय में पूरा हम जानकारी इस वीडियो में देंगे। तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक बने रहिए। साथ ही साथ आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो पहले हम बात करते हैं ये जो प्लाम वैरायटी है यानी प्लाम जो फ्रूट है यानी जो आपका आलू बुखारा है, आलू बुखारा के अंदर कितना सारे वैरायटी आते हैं। तो आलू बुखारे के अंदर वैरायटी जो है टोटल आपको चार वैरायटी आता है जो इंडिया में होते हैं। इसमें सैकड़ों वैरायटी है, बहुत सारे वैरायटी है, पर जो चार वैरायटी मेनली इंडिया में फार्मिंग होता है उसमें से जो है काला अमृतसर, और उसके बाद जो है सैतिया पर्पल, और उसके बाद है टिट्रॉन एंड कटारूचक। ये चार वैरायटी जो है इंडिया में अवेलेबल होता है। एंड आपके आ, सामने जो देख सकते हो ये ब्लैक अंबर जो रेड वैरायटी है वो रेड वैरायटी है, साथ ही साथ ब्लैक अंबर का भी आपको हम दिखाएंगे। तो जैसे कि हमारे इंडिया के अंदर जो काला अमृतसर है ये पंजाब हिमाचल में मोस्टली जो आपका लगभग लगभग बोले तो 44% फार्मिंग जो है ये आपका उत्तराखंड हिमाचल में सबसे ज़्यादा होता है। एंड उसके बाद जो है जैसे कि कश्मीर हो गया, पंजाब हो गया, और भी जो यूपी वगैरह जो राज्य है वो सभी जगह पे होता है, पर मात्रा थोड़ा कम होता है। अगर हम बात करें कि हमारा इंडिया के अंदर सबसे ज़्यादा फार्मिंग कहाँ होता है, तो सबसे ज़्यादा फार्मिंग जो उत्तराखंड में होता है। एंड उत्तराखंड में लगभग सत्रह हज़ार टन पर ईयर में इसका फार्मिंग होता है। और साथ ही साथ हम बात करते हैं कि इसका फार्मिंग करके किसानों ने कितना ज़्यादा मुनाफा कमाता है, क्योंकि देखिए ये जो प्लाम फ्रूट है ये हर एक जगह में, जैसे कि हर एक जगह में फार्मिंग नहीं होता है। इंडिया का बहुत सारे राज्य में देखेंगे, पता कीजिए कि आपको सब राज्य में ये फार्मिंग नहीं होता है। तो इसका फार्मिंग एक्चुअल में सभी राज्यों में हो सकता है कि नहीं? बिल्कुल सभी राज्यों में हो सकता है। इसमें काफ़ी सारे वैरायटी है। जो काला अमृतसर है, ये काला अमृतसर वैरायटी जो है आपका इंडिया का किसी भी राज्य में हो जाएगा, चाहे बिहार, यूपी, वेस्ट बंगाल, चाहे कहीं पीएमपी, महाराष्ट्र, कहीं पे भी इसका फार्मिंग हो जाता है। पर इसके लिए हॉट क्लाइमेट वाला जो वैरायटी है वो वैरायटी को आपको लेके लगाना है।
अगर हम बात करते हैं इसमें से किसानों का कितना ज़्यादा मुनाफा होता है, तो किसानों का मुनाफा की अगर हम बात करते हैं तो देखिए नॉर्मली आप जो फार्मिंग करते हो, जैसे कि नॉर्मली धान गेहूं का जो फार्मिंग करते हो, उससे कई गुना ज़्यादा मुनाफा इसमें आपको मिलता है, क्योंकि आप मार्केट में दो तरीके से इसे बेच सकते हो। इस इसे तो या तो पका के खाया जा सकता है, या तो इसे जो है ड्राई फ्रूट बना के, जो आलू बुखारा जैसे कि बाज़ार में बहुत ही तरीके से इस्तेमाल होता है, वो आलू बुखारा जो है आप सुखा के यानी मेवा बना के जो है मार्केट में उसे सप्लाई कर सकते हो। अगर हम बात करते हैं कि इसे बेचेंगे कहाँ, आप तो फल तो उगा लिए हो, इसे बेचेंगे कहाँ? नॉर्मली आपके एरिया में जो बड़ा आपको फ्रूट मंडी है, जो फलों का मंडी है, वहाँ पे ले जाके आप जो है इसे सेल कर सकते हो। इसमें आपको काफ़ी ज़्यादा रेट आपको मिल जाता है। इसमें हम बात करते हैं कि इसमें फार्मिंग करने का प्रोसेस क्या रहता है। तो देखिए इसमें फार्मिंग करने का प्रोसेस सिंपल है कि आपको जिस ज़मीन में आप फार्मिंग करेंगे उस ज़मीन को पहले आप अच्छे से जोत लीजिए। अच्छे से जोताई होने के बाद जो है आपको इसमें डिस्टेंस जो रखनी होते हैं, आप टेन ट्वेल्व या तो ट्वेल्व ट्वेल्व डिस्टेंस आपको और रखनी है। ट्वेल्व ट्वेल्व डिस्टेंस रखेंगे तो एकदम परफेक्ट डिस्टेंस होता है। वैसा डिस्टेंस बना के जो है वहाँ पे गड्ढे आपको खोदना है, दो बाई दो का गड्ढे खोदना है, ज़्यादा बड़ा नहीं करना है। दो बाई दो का गड्ढे आपने खोद लिया एंड वो खोदने के बाद जो है उसके अंदर आधे परिमाण गोबर की खाद एंड उसके ऊपर मिट्टी आपको डाल देना है। ये डालने के बाद आपको ऐसे गड्ढे को छोड़ देना है पानी भर के लगभग पंद्रह से बीस दिन, एंड पंद्रह से बीस दिन बाद जब आप इसे लगाएंगे, इसे लगाने का लायक बन जाएगा आपका मिट्टी। इसे लगाते समय आपको जो है फिर उड़न नहीं तो फोरेड यानी दिमाग मारने का जो दवा होता है वो दवा देके आपको प्लांट को लगा देना है। एंड उसके बाद जो भी खाद देना है, कैसे क्या करना है, वो स्टेप बाय स्टेप आपको एक महीना बाद, डेढ़ महीना बाद स्टेप बाय स्टेप आपको प्लांट के हिसाब से, वेदर के हिसाब से आपको इसमें जो है इस्तेमाल करना है। ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी के लिए नीचे जो नंबर दिया है इस नंबर पर संपर्क करेंगे तो आपको बेसिक जानकारी दिया जाएगा इसका फार्मिंग करने का प्रोसेस जो है, क्योंकि इस वीडियो में हम पूरा प्रोसेस को बताएं तो काफ़ी टाइम लग जाएगा। तो बिल्कुल आपके सामने जो है आप देख सकते हो प्लाम का वैरायटी, ये जैसे यहाँ पे लगे हुए ये प्योर जो है मैच्योर हो चुका है, अभी ये फल जो है तोड़ने वाला है। तो ये जब मैच्योर हो जाएगा, मैच्योर होने के बाद आप इसे पका के खा सकते हो। यानी जब इस फ्रूट को आप तोड़ेंगे, फ्रूट को तोड़ने के बाद जो है लगभग इसमें जो है आपको सात आठ दस पंद्रह दिन तक ये बहुत ही अच्छे से सर्वाइव कर जाता है। तो इसे आप ऐसे करके रख सकते हो और साथ ही साथ जो है मेवा बना के भी खा सकते हो। तो ऐसा करके आपको इसको फार्मिंग करना है। ज़्यादा जानकारी के लिए नीचे नंबर है, संपर्क करें। तो आज का वीडियो इतना ही। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट, शेयर और साथ ही साथ आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो को इतना टाइम देके देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।